तो आप सभी स्टूडेंट्स को बताना चाहता हूं कि छत्तीसगढ़ में जो है 25000 पदों पर होगी भर्ती और इसके लिए जो है घोषणा जो है किया जा चुका है। जी हाँ, 25,000 भर्ती नए vacancy जो है होने वाला है, चाहे वो आपके जो है शिक्षा विभाग में जो है शिक्षक के हो, हॉस्टल वार्डन के, आमीन पटवारी, C F N D F, A D O, R I, सहकारिता विभाग, ट्रैफिक पुलिस, जेल प्रहरी, वन विभाग, इन सभी विभागों को मिलाकर, इन सभी पोस्टों को मिलाकर कुल टोटल जो है 25,000 भर्ती जो है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए होने वाला। 2500 नहीं, गौर से सुनिए, 25,000 भर्ती। तो 25,000 जब भर्ती आम सभी स्टूडेंट्स के लिए 25,000 नौकरियां निकल कर आ रहे हैं, तो आप लोग तैयारी क्यों नहीं कर रहे हो? फिर आपको ये सोचना है कि 24,999 पोस्ट में किसका सिलेक्शन होता है, कौन कॉम्पिटिशन एग्जाम्स की तैयारी कर रहा है, इससे आपका ज़रा से भी कोई मतलब नहीं होना चाहिए। आपका सिर्फ टारगेट होना चाहिए स्पेसिफिक सिर्फ एक ही पोस्ट पर। जिस दिन आपने इस तरह से मेहनत करना शुरू कर दिया ना, मतलब आपको कामयाब होने से कोई नहीं रोक पाएगा। कई लोग, बहुत से लोग आपको बोलते होंगे यार इसमें तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, लाखों स्टूडेंट इसके लिए आवेदन कर रहे हैं, लाखों स्टूडेंट जो है परीक्षा फॉर्म भर रहे हैं, तो तेरा नंबर कहाँ से आएगा, तो कहाँ से इस कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम्स को क्वालिफाई कर पाएगा। वैसे भी ते, ते, तुझे तो सभी सब्जेक्ट के बारे में नॉलेज नहीं है। बहुत ज़्यादा एडवाइस देते हैं, इधर उधर की बातें करते हैं और उसके बाद एक समय के बाद आपको भी लगने लगता है कि यार हाँ ये जो बोल रहे हैं सही बोल रहे हैं, मुझे भी लग रहा है कि शायद मेरे अंदर ही कुछ काबिलियत नहीं है जिसके वजह से मेरा सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है। लेकिन ये चीज़ें बिल्कुल गलत है। अगर आप में काबिलियत है तो कामयाबी ज़रूर मिलेगी। तो छत्तीसगढ़ में हम अगर बात करें शिक्षक के ही, तो 14,000 शिक्षकों की भर्ती जो है आपके जो है होने वाला है। हॉस्टल वार्डन की बात करें तो हॉस्टल वार्डन के 400 पदों पर भर्ती होगा। आमीन पटवारी की बात करें तो 288 पदों पर भर्ती होगा। एडीओ भर्ती परीक्षा की बात किया जाए तो 415 पदों पर भर्ती होगा। C F N D F की बात करें तो पाँच हज़ार आठ सौ तिरपन अंठावन सौ तिरपन पदों पर भर्ती होगा। आर आई की बात करें तो आपका जो है एक सौ अंठावन पदों पर भर्ती होगा। सहकारिता विभाग की अगर बात किया जाए तो 3000 पदों पर आप लोगों के लिए भर्ती होगा। ट्रैफिक पुलिस की अगर देखें तो 2000 पोस्ट पर भर्ती होगा। वहीं जेल प्रहरी के भी 2000 पदों पर जो है हम सभी स्टूडेंट्स के लिए भर्ती होगा। वन विभाग में जो है एक सौ अंठानवे पदों पर भर्ती होगा। बस अपने आप से कभी भी मत हारना, खुद के प्रति लॉयल रहो। तू अपनी खूबियाँ ढूंढ, कामियाँ निकालने के लिए लोग हैं ना। अगर रखना है कदम तो आगे रख, पीछे खींचने के लिए लोग हैं ना। सपना देखना है तो ऊंचा देख, नीचा दिखाने के लिए लोग हैं ना। तू अपने अंदर जुनून की चिंगारी भड़का, जलने के लिए लोग हैं ना। प्यार करना है तो खुद से कर, नफरत करने के लिए लोग हैं ना। तू अपनी अलग पहचान बना, भीड़ में चलने के लिए लोग हैं ना। तू कुछ करके दिखा दुनिया को, तालियां बजाने के लिए लोग हैं ना।
बस जिस दिन आपने खुद को लॉयल समझ लिया और ख़ुद के कॉन्फिडेंस आपके अंदर वो इन्हेंस होना चाहिए और आगे बढ़ने की जो है मेहनत होना चाहिए, ये सभी चीज़ें अगर आपके अंदर जिस दिन हो गया, विल पावर अच्छे से बूस्ट हो गया, मतलब आपको कामयाब होने से कोई नहीं रोक पाएगा। ज़िंदगी हर एक मोड़ पर आप लोगों के इम्तिहान लेती है। अभी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप जो है किस तरफ जाते हैं। घड़ी में छः अंक नीचे की तरफ होता है और उसमें बारह का अंक हमेशा जो है ऊपर की ओर होता है और जो कांटा छः पर होता है कभी ना कभी बारह पर भी जाता है और वापस छः पर आता है। इसका मतलब आप लोगों ने समझा दोस्तों, बता रहा हूँ। घड़ी भी हमें समझाने की कोशिश करता है। समय कहता है कि आज भले ही मैं किसी और के पास हूँ, आज भले ही तेरा वक्त नहीं है, आज भले ही तेरा समय नहीं आया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि समय आगे तुम्हारा नहीं आएगा, कल तेरा नहीं आएगा, कल तेरे पास जो है समय वापस लौट के ज़रूर आएगा। बस शर्ते आप उस समय को वापस अपने पास लाने के लिए, अपने समय को बदलने के लिए, ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए आप क्या कर रहे हो। अगर आप मेहनत कर रहे हो तो आज नहीं तो कल कामयाबी जो है ज़रूर मिलेगी। रुकावटें तो आएगी ज़िंदगी में, बहुत आएंगे, डर भी लगेगा, निराशा भी होगी, पर यही जीवन का रास्ता है। ये परेशानी सिर्फ पड़ाव है। अगर इन बाधाओं के आगे अगर थक गए, झुक गए या रुक गए तो सिर्फ बातें रह जाएगी कि ये कर लेते तो यह हो जाता, वो कर लेते तो वो बन जाते। लेकिन अगर सच में कुछ करना है तो ज़िद और वो पैशन आपके अंदर होना चाहिए। होता है ना ये चीज़ें, आप में से हर एक स्टूडेंट इस जो चीज़ मैं आपको बोल रहा हूँ बातें, उससे कनेक्ट कर पा रहे होंगे कि ये काश यार हम ये कर लेते तो वो बन जाते, ये कर लेते तो ये हो जाता है, ऐसा हो जाता, वैसा हो जाता है। लेकिन जब आपके पास टाइम होता है, जब आपके पास समय होता है, आप उस टाइम में उस समय में कुछ भी नहीं करते। एक समय के बाद आपको फिर रियलाइज़ होने लगता है। इसलिए ज़िंदगी में अगर कुछ करना है, ज़िंदगी में अगर कुछ बनना है तो उसके लिए आपको जो है काम करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा। तो ये सभी भर्ती परीक्षा जो है होने वाली है। तो छत्तीसगढ़ में कुल टोटल ओवरऑल जो है 25000 नए भर्ती जो है होने वाला है। तो इस 25000 नए भर्ती परीक्षा की तैयारी जो है अच्छे से कर सकते हैं। आपके अंदर वो जुनून होनी चाहिए। तो छत्तीसगढ़ में आप सभी को बताना चाहता हूँ कि एक के बाद एक जो है भर्तियाँ, एक के बाद एक आप लोगों के लिए vacancy जो है हैं। अगर आपको अगर गवर्नमेंट जॉब चाहिए, अगर आपको नौकरी चाहिए, अगर आपको रोज़गार चाहिए, अगर आपको जो है जॉब चाहिए, तो उसके लिए जो है काम करना पड़ेगा, उसके लिए जो है मेहनत करना पड़ेगा। भाई देखो, मेहनत किए बगैर अगर सिर्फ सफलता के अगर सपने देखोगे ना, तो सफलता के सपने देखने से सफलता नहीं मिलती।
उन सपनों को पूरा करने के लिए ना जाने कितने ज़्यादा सेक्रीफाइस करना पड़ता है। ज़िंदगी में बहुत से चीज़ों को कुर्बानी देना पड़ता है। अगर आप में सेक्रीफाइस करने की जज्बा है, वो चिंगारी है, तो आज नहीं तो कल यकीन मानिए कामयाबी मिलेगी। अगर आप में सेक्रीफाइस अगर आपको करना ही नहीं आता तो मुझे नहीं लगता कि आपकी ज़िंदगी में किसी तरह से कोई बदलाव आने वाला। आपकी ज़िंदगी बिल्कुल भी नहीं बदलने वाला। आप जिस हालात में हैं, जैसी परिस्थिति में हैं, आप ज़िंदगी भर उसी परिस्थिति में, उसी हालात में रहेंगे। आपके अंदर ज़रा से भी कोई भी चेंजेस, कोई भी बदलाव नहीं आने वाला। अगर खुद के अंदर कुछ बदलाव लाना है और ज़िंदगी में अगर कुछ करना है, खुद के दम पर कुछ करना है, तो उसके लिए जो है काम करना पड़ेगा। और लोग क्या बोलते हैं, लोग क्या सोचते हैं, इन लोगों के बारे में बिल्कुल मत सोचो, क्योंकि ज़िंदगी आपकी है, किसी और के नहीं है। तो ज़िंदगी में जो है किसी और के बारे में मत सोचो। जब कोई और आपके बारे में नहीं सोच रहा है तो आप किसी और के बारे में क्यों सोचकर अपना टाइम खोटा कर रहे हो। सोचना है तो अपने बारे में सोचो। तो 25,000 नए भर्ती होने वाला है, तो इन सभी भर्ती परीक्षा की तैयारी आप अच्छे से कर सकते हो, अच्छे से वर्क कर सकते हो, अच्छे से मेहनत कर सकते हो। ज़िंदगी आपकी है जनाब, किसी और के नहीं है। इस चंद लोगों, फालतू लोगों के लिए अपना टाइम, समय मत गंवा, मेहनत करो, आगे बढ़ो। क्योंकि एक बार अगर तुम्हें कामयाबी मिल गई ना, एक बार तुम्हें सफलता मिल गई, एक बार तुम्हारे पास नेम फेम, पैसा, रुतबा, ये सभी चीज़ आ गया ना, उसके बाद सभी चीज़ें मिल जाएगी। तो जिस चीज़ के लिए तुम अभी पीछे भाग रहे हो ना, वही चीज़ें तुम्हें वापस से मिलेगा अगर तुम मेहनत करोगे तो, अगर तुम काम करोगे तो। अगर तुम मेहनत नहीं करोगे, काम ही नहीं करोगे, तो तुम्हारी ज़िंदगी में कोई भी चेंजेस, बदलाव नहीं आने वाला। फिर ज़िंदगी भर तुम रोते रहोगे, खुद को कोसते रहोगे, अफसोस करते रहोगे और सोचोगे बाद में कि ये कर लेते तो वो हो जाता, वो कर लेते तो ये बन जाता। आप कुछ भी नहीं कर पाओगे। सो वीडियोस अगर अच्छा लगा हो, पसंद आया हो तो चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करो एंड वीडियोस को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना। आप ही लोगों के लिए वीडियोस हैं। मिलते हैं किसी नए वीडियो में। अपना ख्याल रखें, कॉम्पिटिशन एग्जाम्स की तैयारी करते रहिए।